आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
है स्टूडेंट्स, तो आज जो प्रॉब्लम मैं यहाँ पे सॉल्व करने जा रहा हूँ उसमें हमें क्या दे रखा है, एक aluminium wire है जिसको हमने एक steel wire और इन दोनों का क्रॉस सेक्शन यहाँ पे सेम है, तो इन दोनों को हमने यहाँ पे ज्वाइन करके रखा हुआ है। तो एक aluminium wire मैंने ले रखा है जिसको मैंने एक steel wire से जोड़ रखा है और दोनों एक sonometer बेंच के ऊपर मेरे पास यहाँ पे फिक्स्ड है। तो इनको यहाँ पे मेरे पास क्या गिवन है कि इनका क्रॉस सेक्शन सेम है और cross section is equal to ten की पावर माइनस सिक्स मीटर स्क्वायर। तो ये जो sonometer के ऊपर मेरे पास ये सेटअप है, इसको हमने एक वेट से यहाँ पे पुल कर रखा है। उस वेट की वैल्यू मेरे पास कितनी है, टेन के जी, यानी टेंशन मेरे पास कितना हो गया, हंड्रेड न्यूटन। ठीक है, जी की वैल्यू मैंने यहाँ पे टेन ले ली, तो एम जी करके हंड्रेड न्यूटन मैंने यहाँ पे टेंशन लिख दिया। तो क्वेश्चन आगे कह रहा है कि मेरे पास टोटल लेंथ यहाँ पे वन पॉइंट फाइव है, जिसमें से aluminium मेरे पास पॉइंट सिक्स मीटर है, तो ये मेरे पास बच गया पॉइंट नाइन मीटर। ये है मेरे पास aluminium और ये है मेरे पास steel. तो बेसिकली क्वेश्चन मेरे से आगे कह रहा है कि हमने ट्रांसवर्स वाइब्रेशन में सेट कर दी है एक एक्सटर्नल सोर्स लेके, तो हमें क्वेश्चन यहाँ पे ये पूछ रहा है कि मिनिमम frequency मेरे पास क्या होगी जिससे मेरे पास यहाँ पे एक ऐसा सेटअप यहाँ पे हो जाए कि ये वाला पॉइंट मेरे पास एक नोड हो जाए। तो इनका जॉइंट पॉइंट है मेरे पास, वो पॉइंट एक नोड हो जाए और यहाँ पे standing waves मेरे पास जनरेट हो जाए, तो उसकी मिनिमम frequency मुझे यहाँ पे निकालनी है, एफ मिनिमम मुझे यहाँ पे फाइंड करना है। तो साथ ही में क्वेश्चन मेरे पास ये भी कह रहा है कि मुझे यहाँ पे नंबर ऑफ नोड्स भी निकालना है जब ये सेटअप मेरे पास यहाँ पे फॉर्म हो जाएगा, एक्सक्लूडिंग लास्ट के दो नोड्स। तो यहाँ पे अगर इस प्रॉब्लम को हम अप्रोच करें तो यहाँ पे मुझे डेंसिटी पहले इनकी दे रखी है two point six into ten की पावर थ्री, तो two point six into ten की पावर थ्री मुझे aluminium की दे रखी है और मुझे one point zero four into ten की पावर फोर, तो ये ध्यान देंगे कि ये के जी अपॉन मीटर क्यूब में है। तो यहाँ पे मुझे अगर frequency इक्वल करनी है, मुझे यहाँ पे क्या करना है, frequency इक्वल करनी है। क्यों? क्योंकि एक मिनिमम frequency मेरे पास ऐसी है जिससे ये wire भी वाइब्रेट कर रहा है और ये wire भी वाइब्रेट कर रहा है। तो किसी भी फिक्स्ड wire पे मेरे पास वाइब्रेशन का क्या इक्वेशन होती है, N V upon two L, जहाँ पे एन उसके हार्मोनिक का ऑर्डर है, एल उसकी लेंथ है, वी उस wire में वेलोसिटी है। तो किसी भी wire में जो दोनों साइड से फिक्स्ड है उससे मेरे पास जो स्टेशनरी वेव की इक्वेशन बनती है frequency की, वो बनती है ये। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि एक ही frequency से ये दोनों wire एक्साइट किए गए हैं, तो जो मिनिमम frequency है वो लेट से इसमें एन वन, इसमें एन वन हार्मोनिक प्रोड्यूस कर रही है और इसमें एन टू हार्मोनिक्स प्रोड्यूस कर रही है। तो इक्वेशन मेरे पास क्या बन जाएगी, N one V one upon two L one is equal to N two V two upon two L two, क्योंकि दोनों wire को हमने एक ही frequency से यहाँ पे एक्साइट किया है। तो ऐसा कुछ इक्वेशन मुझे यहाँ पे मिल जाएगी। अब मैं बात करूँ अगर दोनों के यहाँ पे वी की। तो वेलोसिटी मेरे पास क्या होती है? Under root of tension upon mu. तो दोनों का म्यू यहाँ पे क्या आएगा? म्यू होती है लीनियर मास डेंसिटी, ये है वॉल्यूम मास डेंसिटी। तो इनको हम क्रॉस सेक्शन से यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो ये बन जाएगा मेरे पास two point six into ten की पावर माइनस थ्री और ये बन जाएगा one point zero four into ten की पावर माइनस थ्री। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इस क्वेश्चन की तो ये हो जाएगा टेन की पावर फोर इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स यानी टेन की पावर माइनस टू। तो ये आ गया मेरे पास यहाँ पे लीनियर मास डेंसिटीज इनकी। तो यहाँ पे अगर मैं वी वन निकालूँ तो वी वन है मेरे पास hundred upon hundred upon mu one यानी कि two point six into ten की पावर माइनस थ्री। तो ये वैल्यू मेरे पास आ जाएगी ten cube upon root twenty six. तो वी टू मेरे पास क्या आ जाएगा? वी टू अगर आ जाएगा तो hundred upon one point zero four into ten की पावर माइनस टू और ये वैल्यू आ जाएगी मेरे पास जस्ट इसकी हाफ, क्योंकि नीचे मेरे पास यहाँ पे डिनोमिनेटर जो है वो फोर टाइम्स है इसका। तो ये आ जाएगा ten cube upon two into root twenty six. दोनों की वेलोसिटीज मेरे पास यहाँ पे आ गई। तो यहाँ पे क्या आ रहा है कि मेरे पास यहाँ पे क्या है, मेरे पास ये इसकी हाफ है, यानी वी वन मेरे पास क्या है, वी वन है टू वी टू। तो अगर मैं ये वाला पार्ट ले लूँ इक्वेशन का, इसको उठा लूँ तो N one V one upon two L one, L one मेरे पास यहाँ पे कितना है, अगर मैं एल वन की बात करूँ तो एल वन है मेरे पास पॉइंट सिक्स, ये है एन टू, वी टू को मैं लिखूंगा, वी टू को क्या लिखूंगा, वी वन बाई टू, ठीक है, तो ये हो जाएगा टू, इसका कितना है पॉइंट नाइन, तो टू से टू कैंसिल, वी वन से वी वन कैंसिल, तो N one upon N two मेरे पास कितना बच गया, N one upon N two मेरे पास बच गया पॉइंट सिक्स इधर आ गया और वन पॉइंट एट इधर आ गया, तो ये हो गया वन अपॉन थ्री। तो N one upon N two का रेशियो मेरे पास आ गया वन बाई थ्री। और हम यहाँ पे ध्यान देंगे कि ये रेशियो मेरे पास यहाँ पे सिंपलेस्ट फॉर्म में है, मतलब ये रेशियो मुझे क्या दे, क्या दे रहा है यहाँ पे, एन वन और एन टू की स्मॉलेस्ट वैल्यू, जिसके लिए ये केस मेरे पास हो सकता है, और हमें स्मॉलेस्ट वैल्यू ही तो निकालनी है frequency की। तो अगर मैं यहाँ पे frequency मुझे निकालनी है तो मैं किसी भी इन दोनों में से किसी भी इक्वेशन में उसकी रिस्पेक्टिव वैल्यू डाल दूंगा। तो लेट से मैं एन वन से इसका इक्वेशन यहाँ पे निकाल लेता हूँ, तो एफ एम मेरे पास कितना आ जाएगा, एफ एम मेरे पास आ जाएगा, अगर मैं एन वन से सॉल्व करता हूँ तो एन वन मेरे पास वन है, one into V one upon two L one जो कि मेरे पास पॉइंट सिक्स। तो वी वन की वैल्यू अगर मैं इसमें डाल दूँ ten cube upon root twenty six, तो मिनिमम frequency के मेरे पास यहाँ पे वैल्यू आ जाएगी अप्रॉक्सीमेटली वन सिक्सटी टू हर्ट्ज। तो वन सिक्सटी टू हर्ट्ज का अगर मैं यहाँ पे एक्सटर्नल सोर्स लगाता हूँ तो मुझे ये केस यहाँ पे देखने को मिलेगा जिसमें कॉमन वाइब्रेशन होंगी और ये पॉइंट यहाँ पे नोड पे रहेगा। तो ये तो मैंने निकाल ली मिनिमम frequency. अब क्वेश्चन आगे जानना चाह रहा है कि इसमें मेरे पास, मेरे पास नोडल पॉइंट्स कितने हैं, ये लास्ट के दो नोड्स छोड़ के। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एन वन वन है, यानी पहली वाली मेरे पास जो पहली स्ट्रिंग है, ठीक है, ये जो पॉइंट सिक्स मीटर वाली मेरे पास स्ट्रिंग है और इसके बाद जो मेरे पास पॉइंट नाइन एम एम वाली स्ट्रिंग है, तो इसमें मेरे पास एक ही लूप है, लेकिन अगली वाली में क्योंकि एन टू मेरे पास क्या है, एन टू थ्री है, इसमें तीन लूप है।
ठीक है, यहाँ पे नोड्स कितने हो गए, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा। तो लास्ट के दो हटा के मेरे पास कितने बचे, पहला, दूसरा, तीसरा। तो मेरे पास तीन नोडल पॉइंट्स बचे हैं लास्ट वाले पॉइंट्स हटा के। तो हमने यहाँ पे दोनों आंसर निकाल लिए हैं। पहले का आंसर है मेरे पास 162 हर्ट्ज और दूसरे पार्ट का आंसर है थ्री नोडल पॉइंट्स।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।